सरकार ने जम्मू कश्मीर में रावी की सहयक उज्ज नदी का पानी पाकिस्तान जाने से रोकने के लिए तैयार बहु उदेशिय योजना का तेजी से कारेयन अव्यान करने का निर्न लिया है जल शक्ती मंत्रा लेके एक अधिकारी ने ये जानकारी दी अधिकारी ने बताया जम्मू कश्मीर में रावी की सहयक उज्ज नदी का पानी पाकिस्तान जाने से रोकने के लिए बनाई गई बहु उदेशिय योजना के तेजी से कारेयन अव्यान के इरादे से आयोजित उच सितरिय बैठक में इस पर व्यापक चर्चा हुई उन्होंने बताया के परधान मंत्री कारलेय में राज्य मंत्री डॉक्टर जितिंदर सिंग की अध्यक्षता में हाल ही में संपन इस बैठक में जल शक्ती राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया सहित समंदित विभागों के पुसार भारत के हिस्से के पानी का बहतर इस्तमाल किया जा सकेगा उन्होंने बताया कि परियोजना के डीपी आर को जुलाई 2017 में तक्नीकी मंजूरी दी जा चुकी है और इस पर काम तेजी से आगे बढ़ाने के लिए तक्नीकी रिपोर्ट को अंतिम रूप दिया जा रह इस पानी से जम्मू कश्मीर के कट हुआ हीरा नगर और सांबा जिलों में 31,380 हैक्टेर भूमी की सिचाई और पेजल की आपूर्ती हो सकेगी ये एक राश्ट्री परियोजना है जिसे केंदर की ओर से 4892 दसमलव 47 करोड रुपे की मदद दी जा रही है ये मदद मुख्यत परियोजना के सिचाई समंदी हिस्से के लिए होगी परियोजना के लिए बिशेश मदद पर भी विचार किया जा रहा है जल शक्ती मंत्राले से प्राप्त जानकारी के अनुसार सिंदू नदी परनाली में परमुक रूप से सिंदू, जेलम, चिनाव, रावी, ब्यास और स सतलुज नदीयां शामिल है, भारत और पाकिस्तान में इन्हीं नदियों के 22 चेतर, बेसिन आता है, जिसका एक बहुत छोटा हिस्स़ चीन और अफगानिस्तान में भी है भारत और पाकिस्तान के बीच, 1966 में हुई सिंदू नदी जलसंदी के तहट इस नदी की सायक नदिय कुछ अपवाद छोड़कर भारत पूर्वी नदियों का पानी बिना रोक टोक के इस्तमाल कर सकता है